चलिए बच्चों, स्वागत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 9th का आपका जो है आपका सेट रहने वाला है, बी रहने वाला है। ये उन बच्चों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जिन बच्चों का कमेंट था, क्वेरी था क्वेश्चन पर कि सर हमारा जो है इंग्लिश का जो सेट बी है इसका सभी यूट्यूबर्स ने जो है पूरे के पूरे सॉल्यूशन नहीं दिए हैं, तो उन बच्चों के लिए जो पूरा सॉल्यूशन चाहते हैं एक ही वीडियो पर, तो उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वो बच्चे सारे के सारे जो है अंत तक इसे देख लें, क्योंकि सारे क्वेश्चन के 100% क्लियर आपके सही उत्तर दिए गए हैं। आपके 100 में से ही 100 नंबर्स आएंगे। यदि आप में से एक भी इससे कम हुआ 100 में से 100 में से, तो आप मुझे कमेंट करिएगा, ठीक है, क्योंकि मैंने इसके सारे सॉल्यूशन जो है एक से लेकर आपके टोटल जितने क्वेश्चन यहाँ पे दिए हैं, अठारहवां क्वेश्चन दिए, ठीक है, 18 क्वेश्चन के क्लियर एंड क्लीन आंसर दिए हैं और सारे एक से लेकर 18 तक हैं और राइट आंसर आपको दिए गए हैं, कोई भी इसमें आपको मिस्टेक नहीं पाई जाएगी, आप इसे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो में। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे क्या है, एक पैसेज दिया हुआ है हमारा, तो आप, आपको ये पैसेज जो है केयरफुली पढ़ना है, आपको पढ़ने के बाद आपको आंसर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको डायरेक्टली मैं इसका आंसर आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारा सारे क्वेश्चन के आपके आंसर दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर आपका 1 का आंसर जो है ये है, ठीक है। आपको यहाँ दिख रहा होगा where is was the man walking, तो ये राइट आंसर इसका हो जाएगा the man was walking through a desert, है ना। व्हाट डिड ही फाइंड, तो he found a tree nearby, ठीक है। आपको ये सेकंड का आंसर हो जाएगा। थर्ड का क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा, आपको लिखना है the traveller was happy and drank the water, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका, who gave fruits to the traveller, तो आपको क्या हो जाएगा यहाँ पे ट्रीज आपका आंसर हो जाएगा, the trees gave fruits to the traveller, ठीक है। अब चलिए पांचवें क्वेश्चन पे यहाँ पे देख लीजिए, पांचवा क्वेश्चन आपका लिखा है write the opposite of the word empty, यानी आपका एम्प्टी यानी जो खाली होता है उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, आपका विलोम क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका भरा हुआ यानी कि फुल हो जाएगा, एम्प्टी अपोजिट वर्ड फुल हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखिए आप, बहुत ही इसको भी आपको यह पैसेज दिया गया है, आपको केयरफुली पढ़ना है आपको और इसके आंसर आपको देने हैं। तो देखिए आपका मैं सारा आंसर जो है डायरेक्टली यहाँ पर दे दिया हूँ। यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है पहला, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, और यहाँ पे एक आपका जो है यहाँ पे टेंस ऑफ द ग्रुप पूछा गया है, तो आपको क्या हो जाएगा, ग्रे हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद पांचवा देखिए अपोजिट ऑफ द सैड, तो सैड का आपका अपोजिट हैप्पी हो जाएगा। और इसका सारा आंसर जो है आपको मैंने यहाँ पे डायरेक्टली इसका लिख कर दे दिया है, आप इसे क्या करिए छाप लीजिए, आपके 100 में से 100 नंबर ही आएंगे, ये आपकी मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है। तो आप जो है इसे कर लीजिए फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ, ठीक है। यहाँ पे लिखा है Lalita sowed some tomato seeds in the her garden, ठीक है। सेकंड आपका लिखा है she removed every weeds, third लिखा है she put compost under the plant, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपका जो है यहाँ पे देखिए आपका क्या लिखा है, यहाँ पे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, यानी एनी, एनी टेन आपको करना है। तो पहला देखिए लिखा है a person who treat sick, तो आपका राइट आंसर इसका हो जाएगा डॉक्टर हो जाएगा, ठीक है। सेकंड में देखिए एंटोनिम ऑफ द ट्रू लिखा है, तो ट्रू का आपका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा फॉल्स हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन पर देखिए what is the person who passes judgments called, यानी जजमेंट्स को आपको कौन पास करता है, तो आपका हो जाएगा जज हो जाएगा। चौथे क्वेश्चन में आपका लिखा है एंटोनिम्स ऑफ रिच, तो रिच का आपका पुअर हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन है which festival is known as the festival of lights, यानी आपका जो है प्रकाश का आपका त्योहार कौन सा होता है? तो ये होता है आपका दिवाली। तो देखिए दोस्तों, मैंने सारे आंसर जो है आपको यहाँ पे आपका लिख कर दे दिया है। आपको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है आपको। इसमें से आपको दस करने थे, मैंने आपके सारे के सारे टोटल कर दिए हैं आपको, अथवा सही आंसर यहाँ पे बताऊंगा। तो देखिए आपके जो है बारह क्वेश्चन का सारा आंसर मैंने दे दिया है, आप इसमें दस कोई सभी लिख लेंगे, ठीक है। ये रहा आपका आंसर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पर। यहाँ पर आपको जो है do as directed करना है, यानी एनी फाइव क्वेश्चन आपके करने हैं। तो यानी कि फाइव में से आप कोई क्वेश्चन कर सकते हैं। यहाँ पे आपके टोटल एट क्वेश्चन दिए गए हैं। तो देखिए पहला आपका हो जाएगा Christmas is celebrated dash date December twenty five. तो आपको इसमें क्या लग जाएगा, आपका इसमें लगेगा आपका प्रीपोजिशन यूज करना है, तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब सेकंड देखिए यहाँ पे लिखा है sing can a song you, तो आपको इसको रीअरेंज ए मीनिंगफुल सेंटेंस, यानी आपको रीअरेंज करना है, व्यवस्थित करना है। तो आपका ये हो जाएगा can you sing a song, क्या हो जाएगा can you sing a song. Third देखिए द वुमेन, यहाँ पे लिखा है गो का आपका क्या करना है, पास्ट टेंस में करना है, तो गो का हो जाएगा आपका बेंट हो जाएगा, ठीक है। तो द वुमेन बेंट्स बैक, ठीक है। चौथा आपका देखिए इंग्लिश का, आपको मैं आगे सारे आंसर दिखाऊंगा, अभी आपको समझा दे रहा हूँ। English is a link language in India, यानी कि इंग्लिश आपका अंग्रेजी क्या है, पूरे भारत को आपको लिंक करके रखता है। पांचवा क्वेश्चन लिखा है यहाँ पे वॉक या वॉकिंग होगा। देखिए जब भी आपका इज यूज होता है ना, तो उसके लिए आपको आईएनजी फॉर्म लगाना पड़ता है, ठीक है। फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी करना पड़ता है, तो आपका वॉकिंग हो जाएगा। सिक्स क्वेश्चन पर देखिए सैटरडे इज द क्या होता है, ये last day of the weeks होता है। और यहाँ पे देख लीजिए आपका क्या क्वेश्चन लिखा हुआ है, आपका लिखा we read stories poem in the class. तो आपको जो है यहाँ पे मैंने इसको छोड़ देता हूँ, आपको यहाँ पे आपको सारे आंसर क्वेश्चन के मिल जाएंगे, तो आप इसे अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। आपको ऐसे ही अपने कॉपी पर लिख लेना है, कोई भी आपको यहाँ पे बदलने की जरूरत नहीं है, आपको सारे के सारे नंबर मिल जाएंगे। आप मुझ पर भरोसा करिए, मैं जो है आपका भरोसा कभी नहीं तोड़ता, क्योंकि मेरे यहाँ पे अगर आप चाहते हैं अदर सेट का भी चाहिए आपको, हिंदी, सामाजिक विज्ञान, या फिर आप संस्कृत का चाहते हैं, या फिर मैथ्स का चाहते हैं, मैथमेटिक्स का स्पेशली जो है आप चाहते हैं, तो मेरे वीडियो पर वहाँ पे सर्च करिए, सब कुछ आपको मिल जाइए। या फिर टेलीग्राम का आप एक लिंक पिन किया गया है, तो वहाँ देखिए आपको वीडियोज मिल जाएंगे, ठीक है। टेलीग्राम पर आपको दे दिया जाएगा, आप यदि कुछ भी आपकी क्वेरी होगी। तो चलते हैं, इसको आप कर लीजिए। देखिए यहाँ पे आंसर लिखा हुआ इसका टोटल हो गया हमारा पांचवा क्वेश्चन तक। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है, यहाँ पे देखिए फाइव। तो फाइव क्वेश्चन में आपको फिल इन द ब्लैंक्स करना है, आपको इसमें से पांच क्वेश्चन करने हैं। तो पहला आपका लिखा है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है राम इज सिटिंग, तो आपका क्या हो जाएगा, बिटवीन हो जाएगा राधा एंड सपना, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखिए द बुक इज, आपको क्या हो जाएगा ऑन द टेबल, यानी आपका ऊपर होता है हमेशा पुस्तक, ठीक है, अपॉन नहीं होगा। इसके बाद देखिए थर्ड आपका क्या है, आई हैव रीड, तो मच नहीं होता है, मच यानी क्या होता है, ये आपका संख्यात्मक नहीं होता है, ठीक है। मच यानी जैसे पानी, पानी में आप मच लगा सकते हैं, लेकिन आप बुक्स में क्या है कि ये काउंटेबल होता है, इसलिए आपको इसमें मायने लगाना पड़ेगा, ठीक है। चौथे में देखिए silent letter is the word of often, आपको ऑप्टेन में बताना है, तो इसमें जो है टी होता है ना, ये साइलेंट होता है, क्या होता है, टी आपका इसमें साइलेंट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको जो है सी के साथ हमेशा सिंगुलर नाउन के साथ आपका एस लगाया जाता है, यानी कि फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस, ठीक है। तो आपका हो जाएगा सी it's an apple daily. यहाँ पे देखिए सिक्स क्वेश्चन आपको इसमें पांच ही क्वेश्चन करना है, लेकिन आपको मैं सब बता दे रहा हूँ, कोई दिक्कत आपको नहीं होगी जब तक आप मेरे साथ जुड़े रहते हैं। तो वीडियो को दोस्तों दिल से लाइक करो यार, और क्या करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है, क्योंकि आपके लिए देखो मैं इतना मेहनत करता हूँ, तो सब्सक्राइब कर दो। चलिए चलते हैं आगे। तो यहाँ पे देखिए छठा क्वेश्चन लिखा है ए एन द आपका यूज करना है। तो जब भी आपका क्या होता है ओल्ड मैन, जब आपका क्या होता है आपका यहाँ पे वोवेल्स होता है हिंदी पर, जैसे ओल्ड मैन में आपका ओ है ना, तो जब भी आ से लेकर आह तक आएगा तो आपको नॉर्मली क्या करना है, इसमें एन का यूज कर देना है। क्या करना है, एन का यूज। जैसे एग्जाम्पल आप देते हैं आपका एच ओ यू आर, इसको लिखते क्या है, आवर लिखते हैं। आवर यानी देखिए आ और आ और आहा के बीच में है, इसलिए आपका इसमें क्या लगेगा, एन लगता है, ठीक है। जैसे एलिफेंट की बात करूं तो देखिए एलिफेंट है ना, तो एलिफेंट में आपका ए आता है, ए एलिफेंट, तो आपका क्या होगा, इसमें भी आ से लेकर आ तक के बीच में है, इसमें भी आपका एन लगेगा। तो यानी आपको बहुत सिंपल सा जो है आपको मैं सारे जो है डाउट क्लियर कर सकता हूं इंग्लिश के, आपके मैथमेटिक्स के स्पेशली। तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आगे मैं अभी आप यदि 9th में है तो अभी 10th में जाएंगे, 11th में जाएंगे और 12th में जाएंगे, तो वहां आपको सारा सोल्यूशन बहुत ही बेहतरीन तरीके से आपको दिया जाएगा। ये मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ, ठीक है, कि यदि आप जो है कमजोर भी हैं तो आपको यहाँ पर बूस्ट होने का मौका मिलेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो आपका इसमें आंसर क्या हो जाएगा, आपका एन हो जाएगा। और ये सिक्स क्वेश्चन पे देखिए आपका लिखा है ए एन दा, ठीक है। तो क्या होता है आपका, जब भी मून होता है, कुछ यूनिक चीज होता है, सन मून या फिर गंगा नदी की बात किया जाए, नर्मदा नदी की बात की जाए, ऐसा आपका जो है कुछ भी अगर ग्रंथ होता है, महत्वपूर्ण चीजें जो दुनिया में एक पाई जाती हैं, तो उनमें आपका द का प्रयोग होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो है आपका इसका आंसर आपका हो चुका है। अब चलते हैं क्वेश्चन हमारा सेक्शन बी आ चुका है यहाँ पे देखिए। तो सेक्शन बी में दोस्तों आपका जो है यहाँ पे एक और पैसेज दिया गया है और आपको इसको केयरफुली पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपको यहाँ पे आंसर निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका जो है क्वेश्चन है, यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन के आपको मैं डायरेक्टली आंसर करवा देता हूँ। देखिए इसमें आपका क्या हो जाएगा, Gandhi ji left court because he did not, आपका आंसर इसमें ऐसे होगा, साउथ अफ्रीका हो जाएगा, लेकिन आपको मैं ऑफिशियली जो आपका लिख कर मैंने हैंड राइटिंग में बनाया है वो आपका आंसर ये है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली आपको इसको जो है छाप देना है, आपके 100 में 100 नंबर कहीं नहीं जाएंगे, ये आपकी गारंटी है, ठीक है। आपके जीत भाई की तरफ से आपको बहुत सारा बेस्ट ऑफ लक कि आप जो है अगले साल 10th में टॉपर्स बने, आप मेरे साथ जुड़िए और मैं आपको इसमें हेल्प करूंगा, ठीक है। तो ये देखिए आपका जो है पांचवें क्वेश्चन का आपका आंसर हो गया, क्वेश्चन नंबर 6 का सारे पांचवें क्वेश्चन जो है यहाँ पे आंसर दिए गए हैं, ठीक है, कर लीजिए। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7, आपका क्या है यहाँ पे सेवेंथ है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 7 आपका जो है यहाँ भी एक पैसेज दिया गया है और आपको इसको रीड क्या करना है, केयरफुली आपको रीड करना है और रीड के बाद आपको आंसर निकालना है। तो देखिए यहाँ पे जो है आपका पहला क्वेश्चन देखिए फिल इन द ब्लैंक्स दिया है, यानी आपको इसमें क्या करना है, आपको पहला वाला आंसर में कर देना है। क्या होगा आपका, the root cause of disease lies in mistake of individual, ठीक है, आपको ये आंसर हो जाएगा। सेकंड का देखिए give opposite of the modern from passage, तो आपका इसका आंसर क्या होगा, मॉडर्न यानी क्या होता है, एक होता है आधुनिक, तो आपका इसका क्या हो जाएगा, पुराना हो जाता है उल्टा, ठीक है, तो प्राचीन बोलते हैं तो उसको, तो एशियंट हो जाएगा, ठीक है।
आपका देखिए थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे क्या लिखा है, व्हाट इज योगा। तो योगा का आंसर मैंने यहाँ पे लिख दिया। देखिए yoga is the ancient system to keep up the person fit in body and mind, ठीक है। योगा एक ऐसी चीज है, प्राचीन आपका क्या है, एक पद्धति है जिससे हम क्या करते हैं, पर्सन जो है प्रत्येक व्यक्ति अपने शरीर को फिट करता है और अपने माइंड को जो है कॉम यानी कि शांत करता है, ठीक है। चलिए चौथे क्वेश्चन पे देखिए, तो चौथा क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है what are the main cause of the disease of disorder. तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपको नॉर्मली क्या करना है, यहाँ से आंसर स्टार्ट करना है, the main cause of the diseases and disorders और लिविंग बैड। इसके बाद आप देखिए यहाँ पे और लिविंग बैड के बाद आपका habits, look of proper knowledge and unsuitable food, ठीक है। तो ये आंसर आपको कर लेना है। और यहाँ पे जो है आपका पांचवे का आंसर है the yoga experts to work more than, ठीक है। तो आपका ये आंसर क्वेश्चन हो गया, क्वेश्चन नंबर सेवन का कंप्लीट हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर एट में आपका जो है यहाँ पे आपको जो है एक एप्लीकेशन यानी कि आपको ट्रांसफर सर्टिफिकेट के लिए एप्लीकेशन लिखना है, तो आप टीसी का लिख सकते हैं या फिर आपका क्या है, आपका थ्री डेज इलनेस के लिए है, या कोई बीमारी हो गई है तो आप स्कूल नहीं जा पाएंगे, उसके लिए आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन लिखना है। तो आप देखिए दोनों का दोनों आपको आंसर मैं स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। तो ये रहा टीसी का, इसको आप लिख लेंगे। और जो बच्चे जो है इल का चाहते हैं, ठीक है, थ्री डेज लीव वाला, तो ये रहा उसका आंसर स्क्रीन पर। तो आप इस दोनों में से कोई भी आप एक लिख लीजिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो यहाँ पे देखिए आपको क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दिया गया है, तो आपको यहाँ पे एक दिया गया है you are the Ragini Yadav, यानी आपका नाम क्या है, रागिनी यादव है और आप रहते क्या हैं, A B second phase Bharat colony Bhopal में रहते हैं। तो आपको क्या करना है, एक अपने फ्रेंड को क्या करना है, एक लेटर लिखना है एग्जामिनेशन के थ्रू, ठीक है। आपको आने वाली एग्जाम्स को क्या लिखना है कि कैसे आप जो है उसमें हार्ड मेहनत करें, और इसके लिए हमारा आंसर ये स्क्रीन पर रहा, आप इसे लिख लीजिए, कोई भी आपका डाउट नहीं होगा, कोई भी क्वेश्चन आपके गलत में नहीं हो जाएगा, या आपको मैं गारंटी देता हूं। तो लिख लीजिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर। तो क्वेश्चन नंबर टेन पर देखिए आपको जो है यहाँ पे एक एसी दिया गया है, ऐसे यानी आपका निबंध दिया गया है, आपका द आ ग्रेट लीडर, यानी आप महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस किसी का भी लिख सकते हैं चाहे तो। आप वंडर ऑफ साइंस आपको तो बहुत अच्छे से याद होगा, तो आप उसका लिख लीजिए। और value of health of and hygienes आप इसको लिख सकते हैं या फिर कुछ भी। तो मैं आपको नॉर्मली क्या करता हूँ, यहाँ पे आपको जो है वंडर ऑफ साइंस का दिखा देता हूँ, ठीक है। तो आप जो है इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। ये पॉइंट आप पॉइंट आपको दिखा दे रहा हूँ, तो इसे लिख लीजिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह पर। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर देखिए आपको क्या लिखा है, यहाँ पे आपका जो है ये पैसेज दिया गया है और इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपको एक नोट्स बनाना है, टाइटल देना है और एक आपको समरी लिखना है। क्या लिखना है, समरी और टाइटल और नोट्स। तो इसका आंसर जो है ये रहा स्क्रीन पर, आप इसे लिख लीजिए, ठीक है। ये रहा आपका नोट्स, इसके बाद आपका यहाँ टाइटल भी है और यहाँ पे आपका जो है समरी है, तो आप इसे लिख लीजिए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेल्व पर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आपका क्या है, यहाँ पे आपको ट्रांसलेट फॉर फॉलोइंग सेंटेंस आपको एनी फाइव करना है। आपको क्या करना है, ट्रांसलेट करना है हिंदी का इंग्लिश में। देखिए सूर्य पूर्व से उदय होता है तो क्या होगा, the sun rises in the east, ठीक है। जब भी आपका क्या होता है, सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है तो वहाँ आपका यस या यस लगता है, ठीक है, आपका वर्ब के साथ। तो यहाँ पे लगा दिया है राइजेज। इसके बाद देखिए वर्षा हो रही है तो इट इज रेनिंग आपका हो जाएगा। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है माँ खाना बनाती है तो मदर कुक्स फूड हो जाएगा। चौथा होगा व्हाट इज योर नेम, यानी तुम्हारा नाम क्या है। आज सोमवार है, टुडे इज मंडे। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें आपको कोई डाउट ही नहीं करना है और कोई सवाल भी नहीं उठना है, ठीक है। सिक्स पर देखिए आपका लिखा है शोर मत करो, डोंट मेक अ नॉइज, ठीक है। सातवां क्वेश्चन है भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी, तो Bhopal is the capital of MP. आपको मैं जो है इंग्लिश मीडियम की भी यहाँ पे सोल्यूशन आगे देने वाला हूँ, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के होंगे उनको भी आपको मैं टोटल प्रोवाइड कराऊंगा, तो आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए और हमेशा बने रहिए, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आपका जो है यहाँ पे आपका जो है पैसेज दिया गया है, आपको इसको पढ़ के आंसर देना है। इसमें दो क्वेश्चन दिए गए हैं, कोई भी आपको एक करना है, अथवा करना है या फिर ये वाला करना है। तो आप अगर इसको चाहते हैं, मैंने अथवा करा दिया है, उसको लिख भी दिया है प्रॉपर डायरेक्टली आपका, तो उसको दिखा देता हूँ आपको। और इसका यदि करना चाहते हैं तो इसका हो जाएगा हमारा एट फोर्टीन हो जाएगा, इसका हो जाएगा at the end of the recital और which the instrumental Bismillah Khan play, तो यानी कि आपके बिस्मिल्लाह खान जो है कौन सा इंस्ट्रूमेंटल आपका यूज करते थे, तो वो शहनाई है। इसके बाद आपका चौथे क्वेश्चन आंसर लिखना चाहते हैं तो वो सब दिया गया है, तो यहाँ पे आपका जो है ये देखिए आंसर मिल जाएगा। तो मैंने इसका अथवा करा दिया है, तो देखिए अथवा का आप लिख लीजिए, बहुत सिंपल साइज में मैंने लिख दिया है। तो ये आपका जो है क्वेश्चन ये वाला है, देखिए ये क्वेश्चन अथवा वाला है, तो इसका मैंने आंसर यहाँ पे दे दिया है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आपका अथवा का आपका यहाँ पे और लिख देना है, ये इसका आंसर हो गया। ग्रेजुएट वर्ण आर टीचिंग असिस्टेंट, और यहाँ पे चौथे क्वेश्चन का आंसर ये रहा। Einstein called his desk drawer juggling, ठीक है, bureau of the theoretical physics, ठीक है। तो आपको ये आंसर लिख लेना है। और चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आपको करना क्या है दोस्तों, तो आपको इसको भी आपको क्या करना है, पैसेज को पढ़ना है आपको और आंसर देना है। तो डायरेक्टली आपको मैं डायरेक्टली आंसर दिखा देता हूँ, क्योंकि आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ। आपको जो है जमा भी करना है कॉपी, जल्दी से लिख लीजिए और फिर आगे हम आपसे बात करेंगे, ठीक है। आपको व्हाट्सअप पे या फिर आप चाहें तो व्हाट्सअप भी कर सकते हैं या फिर आप टेलीग्राम से बात कर सकते हैं, तो ठीक है। चलिए यह क्वेश्चन का आंसर लिख लीजिए आप, पहला, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, और ये आपका सारा आंसर हो गया। इसे कर लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को आपको ऐसे सिंपल सा लिख देना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर। तो देखिए अथवा वाला आपको तो करना नहीं है। इसके बाद फिफ्टीन में आपका यहाँ पे आंसर दिया गया है, ये आपको क्वेश्चन कोई करना है, कोई चार आंसर इसके लिखने हैं, तो आपके इसके आंसर जो है सारे के सारे मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखिए ये सारे आपके चार क्वेश्चन के आंसर हैं, तो इसे देख लीजिए आप और इसे लिख लीजिए, ठीक है। ये आप कर लीजिए, आपको चार ही क्वेश्चन करने हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर, तो ये चारों के चारों के आंसर हमारे यहाँ पे हो चुके हैं, ठीक है। अब चलिए चलते हैं, यहाँ पे देखिए पांच क्वेश्चन लिखा है लेकिन चार आपको करना था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर चलिए, तो यहाँ आपका जो है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में आपको कुछ भी नहीं करना है, ये पैसेज आपका दिया गया है और ये रहा इसका आंसर, फर्स्ट यहाँ पे सेकंड और ये आपका थर्ड का आंसर है, इसे आप लिख लीजिए, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है, तो क्वेश्चन नंबर आपको सेवनटीन यहाँ पे करना है, क्योंकि अथवा वाला क्वेश्चन आपको करना नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आपका मैं डायरेक्टली इसका आंसर दिखा देता हूँ, आप अपने कॉपी पर लिख लीजिए। देखिए यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का आपका ये पहले का आंसर है, ये सेकंड का, ये आपका थर्ड का आंसर है। तो आपको ऐसे ही एकदम लिख लेने हैं, आपको सौ में से सौ नंबर आएंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका एटीन पर, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा।
तो प्यारे मित्रों, यहाँ पे देखिए आपका जो क्वेश्चन नंबर 18 है, यहाँ पे आपको जो है कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, आपको इसके आंसर लिखने हैं। तो यहाँ पे आपको पांच करने हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके टोटल सेवन क्वेश्चन है और आपको पांच करने हैं। तो इसका आंसर आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा और आप इसे अच्छे से कर लीजिए। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो यार, और इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत, दुआ में याद रखना। टाटा, बाय बाय, सत श्री अकाल।